Morphology of scorpion chelicerae and abdomen. Scorpion की बॉडी के अंदर दो इंपॉर्टेंट जो पार्ट्स हैं उसके अंदर सेफेलोथोरेक्स और दूसरा पार्ट इसका एब्डोमेन, जिसको हम प्रोसोमा या ओपिस्थोसोमा भी कहते हैं। अब अगर हम स्कॉर्पियन के चैलिसरा की बात करें तो जो स्कॉर्पियन का चैलिसरा है ये स्कॉर्पियन की बॉडी का जो पहला पार्ट है जिसको हम प्रोसोमा कहते हैं उसके साथ अटैच है। इस स्लाइड के अंदर अगर हम देखें तो ये स्कॉर्पियन का ये सेफेलोथोरेक्स है और इस सेफेलोथोरेक्स के साथ ये चैलिसरा अटैच है। जो चैलिसरा है इसके तीन पार्ट्स होते हैं। इसका पहला पार्ट कॉक्सा, दूसरा पार्ट टीबिया और तीसरा पार्ट इसके अंदर टार्सस होता है। तो चैलिसरा स्कॉर्पियन का जो प्रोसोमा है या इसका जो सेफेलोथोरेक्स है उसके साथ अटैच होता है और ये जो स्ट्रक्चर है इसके तीन इंपॉर्टेंट पार्ट्स होते हैं। पहला पार्ट कॉक्सा कहलाता है, इसी तरीके से टीबिया और टार्सस मौजूद है। ये जो स्ट्रक्चर है ये स्कॉर्पियन को हेल्प करता है अपने प्रे को कैप्चर करने के अंदर। आमतौर पर यह बात देखने में आई है कि ऐसे स्कॉर्पियन जो कि अपने प्रे को पकड़ने के लिए अपने वैनम के ऊपर बहुत ज्यादा रिलाय नहीं करते, उनके अंदर ये स्ट्रक्चर खासा डेवलप होता है और इनका जो वैनम है वो बहुत ज्यादा पॉइजनस नहीं होता। जबकि ऐसे स्कॉर्पियंस जिनका ये जो पोर्शन है ये वीक होता है वो ज्यादातर अपने वैनम के ऊपर रिलाई करते हैं प्रे कैप्चर करने के लिए। तो ऐसे जो स्कॉर्पियंस होते हैं इनका वैनम काफी टॉक्सिक होता है। दूसरा जो पार्ट जिसकी हमने बात करनी है वो इसका एब्डोमेन है। हमने ये कहा कि जो स्कॉर्पियन का दूसरा पार्ट है उसको हम एब्डोमेन या फिर ओपिस्थोसोमा कहते हैं। स्कॉर्पियन का जो एब्डोमेन है इसको हम दो हिस्सों के अंदर डिवाइड करते हैं। इस एब्डोमेन का एक हिस्सा मीजोसोमा कहलाता है, जबकि दूसरा जो हिस्सा है इसको हम मेटासोमा कहते हैं। अब जो प्रोसोमा है इसके अंदर हम देखें तो इसके अंदर सेवन सेगमेंट्स मौजूद हैं। ये पहला सेगमेंट है, दूसरा सेगमेंट, तीसरा सेगमेंट, चौथा सेगमेंट, पांचवा सेगमेंट, छठा सेगमेंट और ये सातवां सेगमेंट है। जो मीजोसोमा है, मीजोसोमा के अंदर सेवन सेगमेंट्स मौजूद हैं, जबकि हम दूसरा पार्ट जो एब्डोमेन का है जिसको हम मेटासोमा कहते हैं, इसके अंदर नंबर ऑफ सेगमेंट्स को गिने तो उनकी तादाद पांच है। ये पहला सेगमेंट, दूसरा, तीसरा, चौथा और ये पांचवा पार्ट है। तो पहले जो पार्ट के अंदर सेवन सेगमेंट्स हैं, जबकि दूसरा जो पार्ट है उसके अंदर फाइव सेगमेंट्स होते हैं। अब ये जो लास्ट वाला सेगमेंट है इसके साथ जो स्ट्रक्चर अटैच है उसको हम टेल्सन कहते हैं और ये टेल्सन वही स्ट्रक्चर है जिसके अंदर वेनम ग्लैंड मौजूद होते हैं और जिसके अंदर वेनम की प्रोडक्शन होती है और इसका जो लास्ट वाला पोर्शन होता है इसको हम स्टिंगर कहते हैं। उसके बाद जो स्कॉर्पियन का एब्डोमेन है इसके साथ जो लेग्स हैं वो अटैच नहीं होती। आमतौर पर जो लेग्स हैं वो सेफेलोथोरेक्स के साथ अटैच होती हैं। उसके बाद क्योंकि जो स्कॉर्पियन है ये आर्थ्रोपोड्स हैं और जो आर्थ्रोपोड की बॉडी होती है उनके अंदर एक्सोस्केलेटन मौजूद होता है। ये जो एक्सोस्केलेटन है ये खास किस्म के काइटन और खास किस्म की प्रोटीन से मिलकर बना होता है। अब जो एक्सोस्केलेटन जो कि इनकी बॉडी को कवर किए होता है ये इनको काफी फायदा देता है। ये इनकी बॉडी से वाटर लॉस को बचाता है, यानी डिहाइड्रेशन नहीं होने देता। उसके साथ इनकी जो बॉडी है उसको प्रोटेक्ट भी करता है। लेकिन क्योंकि जो एक्सोस्केलेटन है ये काफी हार्ड होता है तो इन एनिमल्स के अंदर जो ग्रोथ का प्रोसेस है वो काफी स्लो हो जाता है इसकी वजह से। इस वजह से जितने भी आर्थ्रोपोड जिनकी बॉडी के ऊपर एक्सोस्केलेटन होता है वो पीरियोडिकली जो अपना एक्सोस्केलेटन है उसको रिमूव करते रहते हैं और ये जो प्रोसेस है इसको हम अकडाइसिस कहते हैं। तो आर्थ्रोपोड के अंदर ये एक स्पेशल फीचर है जिसको हम अकडाइसिस कहते हैं, जिसके अंदर ये टाइम टू टाइम अपने जो एक्सोस्केलेटन है उसको रिमूव करते हैं। उस दौरान इनकी जो बॉडी है वो तेजी से ग्रो करती है, इनका साइज बड़ा हो जाता है। लेकिन ये बात भी देखने में आई है कि जब इनके अंदर एक्डाइसिस का प्रोसेस हो रहा होता है तो उस वक्त इनके जो सॉफ्ट बॉडी पार्ट्स होते हैं वो काफी वाजे नजर आ रहे होते हैं और प्रीडेटर आसानी से इनके ऊपर अटैक कर सकते हैं। इस वजह से ऐसे दिनों के अंदर जब इनके अंदर एक्डाइसिस का प्रोसेस हो रहा हो तो ये हाइडिंग प्लेसेस के ऊपर छुप कर रहते हैं।